अपने भक्तिवर्दनी महासभा बे हजर सत्तर महासभा नी त्रितिय श्रेणी प्रारम करी रहिया छे। अपने भक्तिवर्दनी महासभा मां चार विभाग प्रश्णों ना आधार पर करिया छे। अपने भक्तिवर्दनी महासभा नू आजे प्रारम सांप्रदाईक प्रश्णों थी करी शू। अपने बीच में यहां अम्मा जी विराजमान हैं। संप्रदाईके जानकार एवं अनुभवी ऐसे हमारे फूफाजी विराजमान हैं। आप सबोंने संप्रदाईके सिध्धन्तों को अपने जीवन में जिया। भगवद भक्ति को साधने का सफल प्रेत्न किया। एवंच जितने भी अपने हां के इनके सांप्रत समय के आचारे गण हुए। उनके भी वचनामरत व्याक्ष्यान सभी प्रकार का उनके द्वारा शास्त्रों का विवेचन उनके द्वारा किया हुआ भगवद अर्थ जीवन यापन। इत्यादी चीजों को देखने से मैं मानता हूँ के हमारे हां एक प्रसिद्ध कहवत है बहुश्रतो भवती पंडित हा। जिसने बहुत सुना होता है, जिसने ततपरता से श्रवन भक्ति की होती है, वो खुद अपने आप में एक पंडित हो जाता है। तो आज हमारे सभा में पंडित के स्थान पे फुफा जी विराज रहे हैं और उन्होंने इतने पूर्वजों को हमारे से पहले जो इस संपरदाई में आए हैं ऐसे आचारे बालकों को सुना हैं कि आज हमको कोई भी प्रकार का समाधान करने में प्रश्णों के ऐसे बड़ बिराजमान हो तो कहीं ने कहीं हरदय में भय रहता है कि कहीं ने कहीं कोई गलत प्रकार का विवेचन हमसे न हो जाए तो कोई तुर्टी हो तो मैं आप लोगों से क्षमा चाहूंगा शिम्मद आचाय चरण और शिक उसाई जी के चरणारविंद में भी यही प्राठना है क कि आप सद वुद्धी और सद विद्या का दान करें जिससे समाज में जो भी जिग्यासा से उत्पन्न हुए प्रशन हैं उनका इस्वर्ष भी थोड़ा समाधान हो सके और मैं कहूंगा कि प्रश्ण तो दो तीन प्रकार से होते हैं अज्ञानता में भी प्रश्ण होते हैं अश्रद्धा में भी प्रश्ण होते हैं संशय से भी प्रश्ण होते हैं और शुद्ध जिग्यासा से भी प्रश्ण होते हैं तो अज्ञश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्यश्य आधान कर देना चाहिए तकि अज्ञानसे जन्य अशृद्धा नहों और अश्रधद्धा करण कोई विश्भा स्व्षए नहों को और दो तीन प्रकार से लोगों में अज्ञानता व्यापत होती है एक होता है सरवथा अज्ञान कोई बात को न जानना किसी विशय में कोई मालूमात कही न होना दूसरा प्रकार होता है अलपक ज्ञान आधा ही ज्ञान होना पूरी बात मालूमात न होना और तीसरी वस्तु होती है अन्यत्हाग्यान होता कुछ है और हमें पता कुछ होता है तो उसे हम कहते हैं अन्यत्हाग्यान तो सरवथा अज्ञान अल्पक्यान और अन्यत्हाग्यान यह दो प्रकार का होता है अश्रद्धा भी दो प्रकार की होती है और श्रद्धा एक होती है कि क्योंकि अभी तक ज्यान या अनुभव की प्राप्ति नहीं होई है उससे जन्य अश्रद्धा और एक अन्यथा ज्यान से जन्य अश्रद्धा और संशय जो है यह सबसे खतरनाक वस्तु है शास्त्रकार इसकी बहुत निंदा करते हैं कि व्यक्ति को डाउट में नी रहना चाहिए अज्यानत आश्रद्धा का फिर भी समाधान है संशय आत्मा के लिए भगवान ने कहा है नायम लोको न परो न सुखम संशय आत्म नहां संशय आत्मा व्यक्ति जो है उसको इस लोक में भी कोई सुख नहीं है पर लोक में भी कोई सुख नहीं है तो सुखी रहने के लिए सब से पहले एक जीवन का मंत्र है हमारे को कोई वस्तु पे भी सम्षय नहीं होना चाहिए यह महासभा के रूप में अपन ने भक्ति वर्धिनी नाम जो रखा है उसका कारण यह है पुष्टी भक्ति मार्ग में आने वाले हर व्यक्ति की भक्ति का दिन प्रति दिन वर्धन होना चाहिए हम यहां से वही बातें करें जिससे हमारी भक्ति ठाकुर्जी के चरणारविंद में श्महाप्रभुजी कृपा से बढ़े तो सबसे पहले एक वस्तु समझो कि आज यहां जो भी प्रश्णों तरी हैं इनमें प्रश्ण बहुत से ऐसे आते हैं कि जिन में हमको ऐस होता है कि इतना भी नहीं पता है लेकिन इससे कोई फरक नहीं पड़ता भले बहुत लोग ऐसे हैं जिनको संप्रदाय में अभी रूची अभी अभी हुई है संप्रदाय में अभी रुची अभी अभी हुई है संप्रदाय में वो पहले से हैं संप्रदाय में तो जब से कंठी ब्रह्म संबंद उनका हुआ तब से वो संप्रदाय में तो आ गए है लेकिन संप्रदाय में आकर भी उन्होंने संप्रदाय को जाना नहीं तो अगर किसी में मार्ग रूची प्रकट हुई है तो वो भक्ति मार्ग का अधिकारी है मार्ग रूची होना भी बहुत बड़ी उपलब धी है सिध्धान्त रहस्य की टीकाओं में किसको ब्रह्म संबंद कराना और किसको ब्रह्म संबंद नहीं कराना इस पे भी शी हरिराय चरण का और पुरुष्टम चरण का मत यही है कि जिसकी मार्ग में रुची हो उसका ब्रह्म संबंद कराना चाहिए कि यह वापिस सबका स्मर्ण कराऊंगा सबको कि ब्रह्म संबंद का जो पुष्टि मार्ग में प्रकार है यह अपने हां का दीक्षा विधान नहीं है ब्रह्म संबंद दीक्षा नहीं है एक भी टीका कारने साथ टीका और दो स्वतंत्र लेक सिध्धान्त रहस्य पे उपलब्द हैं और सिध्धान्त रहस्य के एक भी टीका कारने ब्रह्म संबंद को दीक्षा शब्द से साथ जोड़ा नहीं है अश्टाक्षर मंत्र नाम निवेदन की अपनया दीक्षा है लेकिन आत्म निवेदन संसकार है आत्म निवेदन क्या है संसकार है आत्म निवेदन किस प्रकार का संसकार है जैसा यग्यो पवीत संसकार होता है जैसा पाणी ग्रहन संसकार होता है वैसा एक अलवकिक संसकार है जिसको हम कहते हैं ब्रह्म संबंद ब्रह्म संबंदो नाम पुष्टिमार्गिय आचार्य द्वारा भगवति निवेदनम समझें तो ब्रह्म संबंद का मतलब क्या होता है ठाकुर जी को अपना आत्म निवेदन संस्कार सिद्ध होना तो ब्रह्म संबंद प्रक्रिया जो है वो संसकार है और उसमें पंचाक्षर मंत्र का सगध्य जो दान है वो मंत्र दीक्षा है लेकिन जिसको हम विधी कहते हैं विधी इस पूरे ब्रह्म सम्मंद की उपवास से लेकर गुरू के माध्यम से पुष्टि मारगी गुरू के माध्यम से भगवच चरनारविंद में सगध्य पंचाक्षर मंत्रो जन्य तुलसी पत्र निवेदन तुलसी दल का जो निवेदन हो अपनी अपन्यां का दिक्सा प्रकार न नहीं है अपन की शित अपनी शरं आगती जो है व नाम निवेदन अस्टाक्षर से ही होती है इसलिए अस्ताक्षर निरूपन गरंथ में शी गुसाई जी आप स्वयम आज्या करते हैं वेद वाक्यम महावाक्यम पुराणे भारते तथा श्रीमद वल्लब वाक्यार्थम श्री कृष्णह शरणम ममा अपने हाँ श्री कृष्णह शरणम ममा जो गरंथ है ये वेदों से सम्स्थ भगवच शास्तरों का और श्रीमद आचारीर्चरण के सम्स्थ घ्रंथों का और आपके प्रत्यीक वाक्य का सार है कि अपने को शी खृष्ण की शरण में रहना चाहिए अब स्रीकृष्ण की हें जो रहना शरणागती शरणागती शब्द का मतलब होता है आप जिसकी शरण में जा रहे हो वो आपकी तरफ बढ़ रहा है शरणागती शब्द नहीं है शरणागती शब्द होता तो शरणागती शब्द का अर्थ होता अपने शरण स्थान की तरफ जा रहे हैं लेकिन शब्द है परण में जाना चाहा रहे हैं वो भी अपनी तरफ आ रहा है जैसे अपने हां के बड़े अपन बड़ों के पैर चुने जाते हैं तो वो अपने कंधा पकड़ के अपने को उठा लेते हैं कि नहीं पैर मच्छो किसी भी पूज्य वेक्तिक सहाज वो प्रेम में आके अपनी त सदोध्रती करें अपना उद्धार करें अपने को अपनी और उठाए उस complete प्रक्रिया को संप्रदाय में शर्णागती कहा जाता है केवल हम ठाकुर्जी की तरफ नहीं जाते ठाकुर्जी भी अपनी तरफ आते हैं ठाकुर्जी क्यों अपनी तरफ आते हैं क्योंकि ये केवल पांचरात्र सिध्धन्त के एक मंत्र के हिसाब से अस्टाक्षर नहीं मिल रहा है यह अस्टाक्षर देने में भी क्योंकि इसमें माध्यम अंगी कृत्याईव गोपीशव लभीकृत मानव आप स्वयम शिमदाचारे चरण स्थित हैं इसलिए था महाप्रभुजी की आड़ी में मां करिश्न इवा गतिर महमा कितनी बार कहा नो बार कहा नो बार अपन ने कहा ऩर्शन इवा गतिर महम हो तो मां प्रभुजी ने उसके सामने क्या कर दो क्रिश्न एवा गतिर्मम के सामने दस्वाश लोग क्या है कि सरव सामर्थ्य सहिता सरवत्र वाखिलार्टकृद शरनस्त समुध्धारं कृष्णमविज्यापयाम्यः यह विज्यप्ति किसके आगे की गई है ये विज्यप्ति उसक्यागे की गई है कि जो सरवत्र है कहां है और कहां नहीं है वो प्रश्णी नहीं है वो सर्व सामर्थ्यवान तो है लेकिन सरवत्र ही वा खिलार्थकृत है जहां तुमको जो वस्तु चाहिए वो उपलब्ध कराने में वो समर्थ है क्योंकि शर्णस्त का उद्धार करना जे जन शरण आये अनुसरही गही सवपत्ष गोवर्धन नाद जैसा गुसाई जी का कार्य है वेसा ही कार्य ठाकुड जी का भी रहूं कैसा है कि शरण में जो जाएगा उसका उद्धार ठाकुड जी आप स्वयम करते हैं तो भक्ति मार्गिये कुछ विवेक हैं भक्ति मार्गिये कुछ मर्यादाएं हैं भक्ति मार्गिये कुछ ऐसे अपने प्रकार हैं कि जिन में केवल साधक को या शरणागत को ही कार्य नहीं करना पड़ता उसके लिए ठाकुड जी भी कुछ कार्य करते हैं इसलिए भक्ति मार मार्ग में बार बार ऐसा कहा गया है कि मार्गो यम सर्व मार्गा नाम उत्तमाह परिकीर्टिता यस्मिन पात भयम नास्ति मोचकह सरवथा यतहा यहां गिरने का डर नहीं कि अगर आख बंद करके भी इस मार्ग पर भागा जाए तो यहां गिर जाने का या डिस्कौलिफाय होने का कोई भी चांस नहीं है ऐसा अपना उज्वल दिव्य भक्ति मार्ग है और यह भक्ति मार्ग क्योंकि भगवान में सही प्रकटित ऐसी भक्ति नामना भगवान की शक अनुग्रह भगवान की अनुग्रह से भगवान की करपा से यह मार्ग पोशित है इसलिए अपने को इसके पोशन पे खास ध्यान देना चाहिए इसलिए हमने इस पूरी अपनी यह महासभा का एक नाम और एक व्यवस्था पक्षई भक्ति वर्धनी रखा है प्रारंब मेश महाप्रभुजी ने लिखा यथा भक्ति प्रवर्धास्या तथो पायो निरुप्यते महाप्रभुजी ने यथा भक्ति उत्पन्नास्या तथो पायो निरुप्यते नहीं कहा भक्ति को उत्पन्न करने की आवश्यक्ता नहीं है भक्ति बीज भाव से अंश रूप से अपन सबों में स्थित ही है क्योंकि अपन भगवान के अंश है ममई वान्शो जीवलों के जीव भूत सनातन है तो सनातन भगवत अंश होने से भगवत पदार्थ भगवत तत्व होने से अपने अंदर भगवत भक्ति विराजमान है और क्योंकि वेद की आग्या है यो यदम्ष सतम भजेत तो जो जिसका अम्ष होता है उसको उसकी भक्ति का सहज अधिकार होता है अपने को भी ठाकूर जी की भक्ति का नैसरगिक सहज अधिकार सिद्ध है। कोई भी मानव मात्र कृष्ण की शर्ण में जा सकता है पशु पक्षि आदी से लेके और स्थावर जंगम से लेके कीट पतंग आदी से लेके ब्रमलोक परियंत जो भी लोग विराजमान हैं ये सब के सब भगवान के ही हैं चाहे इसमें दैवास और विभाग हो सात्विक रा की भक्ति का अधिकारी है भगवत प्राप्ति का अधिकारी है और अपने जीवन में उद्धार करवाने का अधिकारी है तो यह अपन सबों की उद्धरती का मार्ग है कि जो श्री महाप्रभु जी गुसाई जी द्वारा प्रशस्त किया गया जैसा अभी पूरु में सुत् हुआ तो हसे प्रश्न चलंबिद नहीं उनक्रिट जब आए तो उन प्रश्नों में ऐसे प्रश्न भी थे के जो जन जीवन दुऑर थे में कुछ प्रश्न 시작 के केवल लोगों की मानसिक्ता या भावनाँ से ही केवल जुड़े हुए थे तो हमारे हां हर प्रश्न का स्वागत है और कोशिष यह है कि हर प्रश्न का अपनी तरफ से समाधान हो तो आओ अपाल लोग सब प्रश्णों तरीका आनंद लें और जो करम से यहां प्रश्ण सेट हैं उसी करम से अपाल लोग कारिक्रम को आगे बढ़ाते हैं श्रिगोवर्धन नाथ तो पहलो विभाग छे सांप्रदाइक विभाग एमा पहलो प्रश्ण छे अत्यारे बद्धाश्री वल्लप खुल बालोको अलग-अलग आग्या करे छे तो वईश्णों होए कई रीते शू मानू अने शू नहीं जेम के कोई बालक चुन्दरी मनोरत करावे छे अने कोई ना पाड़े छे एवा तो घणा बदा प्रश्णों छे वईश्णों होना अच्छा हवे आवा जो प्रश्णों आवे आजे गुजराती माज आपड़े राखिए तो मने पने वुँ प्रश्ण थाई छे के हूं चलो समाधान आपूं तो कोन मांड से जे प्रश्ण थाई छे के घणा बाल को जुदी जुदी आज्याओ करे तो जुदा जुदा उत्तर पनावे तेवी रिते हूं जो उत्तर नो आ उत्तर नो हूं समाधान करूं तो यह मानवा वड़ा केटला हाँ नहीं इतले हूं पूछो जुदा बराबर तो आवा जो प्रश्ण होई नहीं आनू समाधान के वी रिते थाई जू आनू समाधान आपने वी रिते लेऊ जो यह के एक वस्तु बद्धा आज यहां थी याद राखीने जाओ गुरू कोई दिव से तमारू अहित नहीं करें किमके गुरूनों कार्यसों छे देह द्रोण्या यासु नाम परंपारं भवां बुदे गुरूना कर्ण धारेन युद्तार यहां स्वोपदेशत हा साधन दिपिका मां गोपिनात प्रभुचरण आग्यां करें छे कि जेने जे कोई मानस ने आद देह रूपी नाव संसार समुद्रती पार कर्वी छे एने आ नाव मां केवट नी जग्या पोता ना गुरू ने राखु जो यह जे एना उपदेशत ही आद अमारी देह रूपी नाव ने संसार समुद्रती पार करें तो गूरू जे एक तत्व छे ये आपड़ा त्यान कोई व्यक्ति नथी प्रभुजी गुसाईजी ना जेटला पन वंचजो आप भूतलू पर विध्यमान छीए अमें लोको गुरु द्वार छीए गुरु द्वार एटले आपड़ा त्यहां शि महाप्रभुजी सिवाए गुरु कोई न थी गोपी जनों सिवाए गुरु कोई न थी भगवान कृ शिवाय गुरु आपड़ो कोई न थी तो आजे कृष्टम वंदे जगत गुरुम थी लई ने आपड़ा हरेरही साध्यते भक्तिया प्रमाणम तत्र गोपी कहा गोपी जनों आपड़ा गुरु छिए इटले आपड़े संप्रदाई नी कोई पंड सभानु प्रारंभ करिये तो सवथी पेला आपड़े कहिए श्री कृष्टम आई नमहा श्री गोपी जन वल्लभाई नमहा आपड़ी साम्प्रदाईक मुद्र आपड़ो साम्प्रदाईक चिन छे गोपी जन वल्लभाई नमहा इटले गोपी जन अने वल्लभ आप बनने जन इटले श्री बुझी आप स्वयम छे अनिया त्रणे त्रण भगवत स्वरूपों एक रूपत छे तो इटले गुरू तत्व गुरू द्वार गुरू पद गुरू पदार्थ जे तमने प्राप्त थयू होए ए तमने जुदी-जुदी आज्यां करता पन होए तो ए तमारू कोई दिव से अहित करे नहीं आसा उती पहली वस्तू बीजी वस्तू जारे गुरू तमने खोटो उपदेशा पे यहां दाता दाने तो छे इटले दाखला तरीके होता हमने कहों कि गुरू तमने कहें क्या चुनडी मनोरत करो एक वस्तू ने बहुत ध्यान ती मारी संभड जो तो चुन बंड बीजा पंड जे मनुर्थों छे एक करवानू प्रकार जायस छे के ना जायस छे आँ बधाज ये कोई पन प्रश्णों छे न एनी आक्खी जवाबदारी एक गुरू उपर आवी जाए छे कि तमारों उद्धार थसे के नहीं हवे ए पोताना स्वा स्वरू बल उपर खोटू कर्म करीने पन तमने जो त्राण आपवामा सशक्त होए तो हूँ कहुँछू एवा गुरू नी वात मानवामा तमारों तो उद्धार जच्छे हवे जेटलू पन पाप अने अपराजनू सेक्षन छे न ए बद्धू गुरू उपरज रेवानू यह तो बद्धू गुरू नो का रहे छे गुरू तमने साची सला आपए खोटी सला आपए तो एप आपनू भागी कौन तमे के गुरू पन तमे जो एव एमनो शिश्य तरीके पोता ने गणता हो ने तमे ए प्रकार ने नहीं स्विकारो तो तमे दोश्मा आ तो पेलो खाये छे तमे पन घास्तो नथी खाता न तमने तमारू हीत अहीत विचारवा मा पोता नी पन तक विवेक बुद्धी पोता ना अस्टाक्षर ना जप नित्यना पाठ ना अनुसंधान के अनुष्ठानो ती पोता ना घर मा बिराजमां ठाकुर्जी नी सेवा ना प्रकार अने प्रभाव थी जिए कई पन अलवक एक सामर्थ तमारा मा श्री महाप्रभुजी ने यमना जी संपाधित करे छे इना थी थोड़ी घणिक तो आटलू विवेक बुद्धी तमारा मा पन हसे ना कि आज आपनी आज्या थाई छे आ परंपरा मा छे के नहीं हुँ आपने कि तरेटी मा लोटो रमां ड्रेती मा लोटो एलुेलज scheint अलवकी तीर्थ होस्थानों तियां बताए वाचे इनों आध्यात्मिक कारणों पन बताए वाचे पन डंडोती परिक्रमानी वाद तमें करों टंडोती परिक्रमा कराए कै т.थ मारों एकल परश्न चे परिक्रमा करी के गुसाई जी ये करी गोपिनाज जी ये करी साथ बाल को ये करी हरीराई जी पुर्षवत्तम जी करी पोतानी परंपरामा मारा प्रवपितामा की पितामा सुधी को ये करी हवे ना करी तोपाजी हूं सुकाम करू मने सुकाम करवी करवी जोई है के ना करवी नहीं कई देस किमके मारा पूर्वजोए खोटू नहां करें हो ए लोको ना द्धन प्रतिष्था लाभ पूजार्थ यतन कर वाड़ा लोको नहाथ लोको ने कोई स्वार्थ नहाथ नहां तो उपदेश करना रा गुरुओनी जी परंपरा छे ए परंपरा मा जो चुनडी मनोरत के दंडोती परिक्रमा के दूद्नी धार नी परिक्रमा आ बदी थाई होए तो ए राइट छे नहीं तो बद्धिवस्तु रॉंग छे हवे थोड़क घणुक तो आपड़े पन जे पन शोडश ग्रंथना आलोडन करया होए जेटलू विचार चिंतन मनन श्री भागवत जीनू के भागवत जीतानू के आपड़ा स्वमार्गी ग्रंथवनू वैश्णों ने थाई होए तो वैश्णों ने पोते खबर पड़ी ज चैना या कि गुष्टरामी बाल को ना मिशेख शोंगा को धरमाचारे विशेक नहीं करता आजना संपरत समय मात्माज वैश्तों कुल पर वतलब बालां ने चलावी रो चैनलाओ वेयो समाजश ब्राट स्माजश कुल रया नती या मि ब्रमणा गुरूपद उपर बेसने क कोई गुरु बूरु न थी तमें लोको आजे जगद गुरु थाई गया छो ने तमें लोको जे कई प्रकारना आम आवी लेन आवी ने राओ के आ ब्रोजेक्ट छे जे जे तो जे जे ने के वुपड़े हाँ जे थाई जैसे आज नू समय एवु आवी गयुँच हूं कोई आअग्या लेवी हैुँ आपना थी एक आग्या लेवी यति आग्या लेवी आधा अग्या लेवी है ईट ये आपी दे जो!!! हुँ लेवा जाये वो छुँ पहला विंती करता वैश्णों जो अहीं आप प्रश्ण करता ने हुँ केवा मागू छुँ कि वल्लप को लुपर खोटा दोशार ओपन करो तो वैश्णों ना उपर पन तैयार थाई जाओ मारा पासे पन मोटी लिस्ट छे प्रश्णों नी बर कोई नी परिस्थिती के भी होए कोई नी मानसिक्ता के भी होए यह समय मां एने सु मड़ू जोई सुन अमड़ू जोई बदू विवेक राकी ने गुरू ने पना आग्या कर भी पड़े परन्तु मां आ प्रश्ण ना समाधान महां तू आटलूज कैस कि महाप्रभुजी परश्ण लौट गुससाइञ गुशेञ जी ना वचनों नो आधारे आजली आचार्यों नी गुरुजनों नी याग्या हो वी जोई ऑन्ने ए जो थती होए तो वैसंनों न concur जो है और नो नो उजीन जिट लौन पराचिन मनवूश एक जह इद्धाप्रकार में एक इक्विजन कंडीशन छे ठाखुर जी पधा रेचे रह ठाखुर जी पण संघ मा बिराजे छे अन्य घाट ऊपर आजे पन जारे ठाखुर जी आपने न पधरावी ने लई गया हो तो पन पूजन थाए छे तो तिलक अने साथिया बनाए छे के नहीं तो तिलक ऐ ठाखुर ज साथेर यमनाजीनु पूजन थाए छे कियमके आपड़े देवी भक्त न थी आपड़े वैश्ण हो छिए विश्णु भक्त छिए खृष्ण भक्त छिए तो आपड़ा ते जे कई मनोरत है से ए मनोरतों मां ठाकुड़ी कंपल शरी चे और कोई नगकोई निते तरह पढ़ा रहे तो इसन से जन अो पन Hazil hemmaim मनो में AAA zoo, तो तो यमना जी ना तमुझना 安क ज़िना थाली Kn तो आवाज तमें द्रश्टान्त मुखीने मने प्रश्चन कर दो आवना साधेर उत्तर आपीस कि जा ठाकुड जी नती ए मनोरत पुष्टी मारग नो होई शकतो नती पुष्टी मारग ना मनोरत नी तो फस्त आवश्च्यक्ता आज चे प्राथमिक requirement के एमा प्रभू होवाझ要 शिमा प्रभू होवा जो ओए ठाक वो यंदा जी ववाझ के न dairy चाहिए ब्रजनी भाहु जो उब्रुजनी भाहु ना नहों होए ब्रजना को स्थल ब्रजना को अलोग किक तनी सिमा संस्पर्श के संसर्ग एने ना होए तो यह आपड़ू साम्प्रदाइक कार्य होतु नथी ब्रज प्लस ब्रजेश प्लस ब्रजभाशा इक्वल्स टु पुष्टि मार्ग मनोर्थो एज होए जेनू कोई वरडन कीर्टन मा मड़तु होए यमना जीने विविद प्रकार ना चुनड़ियो धरावी ने मनोरत करवानू आउ कोई कीर्टन पन मड़े छे कीर्टन मरतु नथी आखा माधूरिय खंड मा जैंश्री अमना जीनू भक्तिनू प्रकार बदू गर्ग संहिता मां आपेलू छे एक गर्ग संहिता आणा माधुरी खंड मां अप्रकार नथी ब्रह्म वैवरत मां मळतु नथी भागवत जी मां मळतु नथी महाप्रभु जी गोपिनाच जी गुसाई जी साथ बालको हरीराई जी पुरशोत्तम जी है कोई दीव से आवा ते विंति कराय करी शकाय छे कि आब अधानू प्रकार क्या थी प्रकट थयू जे जे आव अमने क्रपा करी ने आवस्तु जणाओ आएक विवेक बुद्धी थी एकदम जिग्यासा हर्दयमा लईने कोई पन प्रकार ना व्यंग के छेड छाड इमना जीवन साते करिया वगर तमें पुछी शको छो क्या अनू शास्त्री प्रकार शूं छे अने लास्ट चुहूं आप प्रश्णने समाधान ना उपसम्हार क्रम मा आटलूज कैस कि आपणा पुष्टी मार्ग मा जे माम सामपरत समय मा मारा ख्यालती सवा बस्तो बाल को बिराज मान छे बस्तो थी उपर बाल को बिराज मान छे कदा चेवू थाई शके क्या आपना दीक्षा गुरु कोई होए ने आपना शिक्षा गुरु कोई होए परंतु एक वस्तुनों तो तमें विवेक राखी शको न कि मैं क्या थी पन दीक्षा लिधी होए अश्टाक्षर पंचाक्षर तो एज रहवानू पन हूँ एटलू यत परंतु शिक्षान माटे तो एक स्थान राखो अने एक स्थान मां मड़ती शिक्षान प्रकार ने वी रिते स्विकार हो कि पचितमने ए तमने असत्य संभाशन करीने उल्टा मार के चड़ावान अब गुरु यतने करता हो एन तो ए चालवानी तमारी तैयारी होई जो ही किमके ए मां चालवा थी पन तमारू तो उद्धारत थसे जेटलू पन बिगाड थवानू ए गुरु नू उद्धावानू छे तमारू कई पन खोटू थसे नहीं आपन एक भक्ति मार्ग नी ब्यूटी छे कि ज्यान मार्ग मां गुरु उल्टो उपदेश आपी दे तो सा गरवानों नहीं तो एटले आप प्रश्ण नों आट्टो समाधान छे के दीक्षा क्या थी पंडलो शिक्षा एकत स्थान ती लो जेटले तमारे में कोई प्रकार्णी अज्ञानता अश्रध्धा के संशेर है नहीं श्रीवल्लभाधी शक्ति जैंग प्रश्ण भी जो श् परा चाली छे एमा एटलू वस्तु कुकाईज के भारतिय संस्कृति मा नौ एप पूर्णांख केवाए नाइन नंबर नाइन इस कंप्लीट नंबर एटले पूर्णांख छे आने कोई पन वस्तु एक व्यक्ति मा द्वादशांग मानवाम आवे छे के जे परिपूर्ण पूरुष होए एमा ध्वादशांग होए यटले ध्वादशांग वई पूरुष जेंद गुर्दन्याच जीना पंबार श्री आंग आपड़े अलग-अलग अंग ने आपड़े दर्शन करी शक्ये घह भागवाथ जीना पंबार शकंध चे तो आपड़ा त्यांग एक एक संख्या छे एपन एक प्रकारनी पूर्ण ताना ज्योतक तरीके छे के द्वादशांग वही पुरुषा अने तमे ए द्वादशांग पूरुष्ट ने एनी पूरुण तामा जुओ एटले पूरुणांग ने इना साथे गुना करो तो 1290108 एटले कोई व्यक्ति मारा मा आटे परिपूर्ण छे आम तमने केवु होए न तो ए एनी पूरुण अने गुरु तत्वने आपणे कोई दिव से भगवत तत्ति ओछा मानता नथी तो आपणा त्यां जेम ठाकुर्जी अनंत श्री विभूशित छे एवरी ते गुरुपन जे आपणो छे एपन अनंत श्री विभूशित अथवा 108 श्री छे 108 श्री एटले एमनामा कोई प्रकारनी अपूर्णता हूं एक भक्त तरीके के शिश्य तरीके सेवक तरीके जोतो नथी मारा गुरु मारा माटे पूर्ण छे जेम यस्य देवे पराभक्ति यथा देवे तथा गुरौ तस्याइटे या कथिता यर्ता प्रकाश्चंते महात्मना जेम श्वेताश्वतर उपनिशद नी अंतिम शुर्ती छे एके छे के जे व्यक्ति इश्वर मां अने गुरु मां एक बुद्धी राखे छे एने शास्त्र पोताना साचा अर्थों ने प्रकट करे छे तो इटले आपने जेम बिराज्मान होई तो 108 श्री होई छे अने लिलामा बिराज्मान होई तो 1008 एने आपने अनन्तता थी संबोधित करिये के वही एम Ihre सहस्त्र कुन थई गेया हवे हवे आप्रकट्ट शथ गुण नं थी हवे सहस्त्र गुणों छे तो 1008 श्री नित्य लिला अने 108 श्री भूत परविराजमान गुरु आवी रिते आपना त्यां आपड़ा गुरुने द्वादशांग परिपूर्ण तम महानवानु जे प्रकार छे आपड़ा त्यां न्यूम्रोलोजी एक आपड़ा त्यानी परंपरा छे आपड़ा जेटली पन वस्तु ओछे एने आपड़े अक्षर थी पन सिद्ध करिये छे गुना करीने पन शिद्ध करिये छे गणित थी पन आपड़े वधिवस्तु नू साधन करिये छे तो इटले आपना त्याना पुझ्य गुरु चरणों ने आपड़े कहिए गोस्वामी 108 श्री हावे जारे लोकों आम लगता होए ने श्री 108 अने पची नाम ना अगर फरी श्री लगाड़ी दे जें गोस्वामी श्री 108 श्री तो केटली श्री थाई गई 109 श्री थाई गई न श्री 108 आने पची फरी श्री इनू कोई अर्थ होतू न थे गोस्वामी 108 श्री एविरी तेज बोलो जोई है आपना त्यानों प्रकार छे त्रीजू प्रश्ण